नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपके सामने फिर से बड़ा ही प्यारा और आसान सा एक पैटर्न लेकर आई हूँ, जिसे आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो पैटर्न है ये दो का मल्टीपल है, तो दो के मल्टीपल के हिसाब से मैंने यहाँ पे कुछ फंदे सिलाई पे डाल लिए हैं। तो आपने जिस भी प्रोजेक्ट पे इसको इस्तेमाल करना है तो बॉर्डर के जब आप इसको बॉर्डर बनाएंगे तो इसके एजिंग के लिए यहाँ पे दो दो फंदे जो हैं हमने लेफ़्ट और राइट साइड दोनों तरफ दो दो फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं। ये दोनों फंदे हमारे जो दो लेफ़्ट वाली तरफ होंगे, दो राइट वाली तरफ होंगे, ये एजिंग के फंदे होंगे। तो चलें, ये फंदे डालने के बाद हमने को स्टार्ट कर लेना है। तो ये देखें, दो फंदे हमने एजिंग के बुन लिए, उसके बाद धागे को इस तरह से लपेटा जाली डालने के लिए। अगले दो फंदे इस तरह से सिलाई पे लेने हैं और दो का एक फंदा कर लेना है। फिर हमने धागे को इस तरह से लपेट के जाली डालनी है और अगले दो फंदों का फिर से एक फंदा कर लेना है। तो ये जो डिज़ाइन है हमने पहली सिलाई से ही फंदे डालने के बाद पहली सिलाई से ही स्टार्ट कर लेना है। तो सिर्फ एजिंग के दो फंदे छोड़ के उसके बाद हमने इस तरह से जाली डालते जाना है, धागे को लपेट के और अगले दो फंदों का एक फंदा करते जाना है। तो आप देखिए इसको मैं किस तरह से फर्स्ट रो को बना रही हूँ। फर्स्ट रो को हमने इसी तरह से पूरी कंप्लीट कर लेना है। जाली डालते जाना है धागे को लपेट के और दो फंदों का एक फंदा करते जाना है। लास्ट के एजिंग के दो फंदे हमने जो हैं वो सीधे ही बुन लेने हैं और इस तरह से हमने फर्स्ट रो को कंप्लीट करना है। ये बड़ा ही आसान पैटर्न है। इससे देखिएगा बॉर्डर इतनी प्यारी लुक इसकी आती है बॉर्डर की। आप चाहें तो इससे अपने Cardigan के बॉर्डर भी बना सकते हैं। स्वेटर्स बना रहे हैं तो उनके बॉर्डर बना लीजिए। स्वेटर के जो बाजू हैं उनके भी कफ आप अगर इससे बनाएंगे तो बड़ी प्यारी लुक आती है स्वेटर की। तो आप इसको कैप्स पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे इस्तेमाल करिए। अगर आप गर्मियों का कोई प्रोजेक्ट बना रही हैं, जैसे क्रॉप टॉप बना रही हैं या कॉटन थ्रेड से या कुछ भी बना रही हैं, तो उसमें अगर आप इस तरह से डिज़ाइन देंगे तो इससे क्या होगा कि बड़ा ही प्यारा डिज़ाइन में लुक आएगा और समर्स के लिए ये बहुत ही अच्छा डिज़ाइन रहेगा। तो अगर आप सर्दियों के लिए बना रहे हैं फिर तो आप सिर्फ इसको बॉर्डर में भी इस्तेमाल करेंगे तो भी बड़ा प्यारा डिज़ाइन आ जाएगा। देखिए अब ये लास्ट के दो फंदे थे तो ये मैंने दो सीधे फंदे बुन लिए हैं इस तरह से। तो ये हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है।
अब जो है रॉन्ग साइड आ गया। अब रॉन्ग साइड से हमारे देखें रॉन्ग साइड जो है दूसरी सिलाई हमारी आ गई पैटर्न की, तो यहाँ पे हमने सारे फंदे सीधे ही बुनने हैं। इस डिज़ाइन में, इस प्रोजेक्ट में हमने क्या करना है, सारे फंदे जो हैं सीधे फंदे बुनते हुए ही कंप्लीट करना है। तो दूसरी सिलाई हमने सीधे फंदों से बुनते हुए कंप्लीट करने हैं। जो जाली वाला धागा है उसको भी हमने इस तरह से बुनना है और उसको सीधा बुनते हुए, ये देखें इस तरह से सीधा बुनेंगे और उतार लेंगे। इस तरह से हमने ये सारे फंदे जो हैं सीधे बुनते हुए सेकंड रो को कंप्लीट कर लेना है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। ये देखें फर्स्ट रो से हमने डिज़ाइन बनाया था, सेकंड रो हमने सारी सीधी बुन ली है। थर्ड रो में अब हमने क्या करना है, सारे फंदे सीधे बुनने हैं और फोर्थ रो में भी सारे फंदे सीधे बुनने हैं। बेसिकली फर्स्ट रो में हमारा डिज़ाइन बनेगा और अगली जो तीन रोज़ होंगी हमारी उसमें हमने सीधी सिलाई बुननी है और उसके बाद फिर जो है पांचवी सिलाई से हमारा ये पैटर्न रिपीट हो जाएगा। आप चाहें तो इसमें गैप जो है वो ज़्यादा भी रख सकते हैं। मैं सिर्फ तीन सिलाइयों का गैप रख रही हूँ और फिर अगली चौथी सिलाई से मेरा डिज़ाइन बन जाएगा। और जो गैप रखना है वो हमने सारे सीधे फंदे बुनते हुए ही बनाना है। तो मैं यहाँ पे एक सिलाई का डिज़ाइन बन रहा है और आगे तीन सिलाइयाँ जो हैं वो गैप की रख रही हूँ जो कि मैं सीधी बनाऊंगी और फिर आगे फिफ्थ सिलाई से हमारा जो है ये पैटर्न रिपीट हो जाएगा। ये देखें, ये मैंने तीन सिलाइयाँ जो हैं सीधी सीधी बना ली हैं, उल्टी सीधी और फिर उल्टी तरफ से मैंने तीन सिलाइयाँ इस तरह से सीधे फंदे बुनते हुए बनाई। अब जी हमारी टोटल पैटर्न की चार सिलाइयाँ होगी। अब पांचवी सिलाई से हमने फिर से अपना जो डिज़ाइन है, जो पैटर्न है वो हमने रिपीट करना है। तो रिपीट वैसे ही करना है जैसे हमने स्टार्टिंग में किया था। यहाँ पे शिफ्ट कोई नहीं होगा, हमारा डिज़ाइन सिर्फ रिपीट ही होगा। तो दो फंदे हमने स्टार्टिंग में एजिंग के बना लिए, धागे को लपेटा जाली के लिए और अगले दो फंदों का एक फंदा कर लिया। फिर धागे को इस तरह से जाली के लिए लपेटा और फिर अगले दो फंदों का एक फंदा कर लिया। इस तरह से करते हुए हमने फिर से फर्स्ट रो की तरह फिफ्थ रो को भी कंप्लीट करना है और उसके बाद फिर हमने तीन सिलाइयाँ सीधे सीधे फंदे बुनते हुए कंप्लीट करनी है। तो मैं आपको ये कंप्लीट करके दिखाती हूँ।
आप जितना चाहें उतना बड़ा बॉर्डर रख सकते हैं, चौड़ाई में आपकी मर्जी है, जितने आप चौड़ा चाहें। तो ये देखिए मैंने ये चार बार इस डिज़ाइन को रिपीट किया है, तीन तीन सिलाइयों के बीच में गैप दिया है और हर चौथी सिलाई में ये डिज़ाइन को डाला है। तो ये इस तरह से इसकी लुक आ गई है। देखिए बड़ा ही प्यारा लग रहा है। आप चाहें तो इससे थोड़ा बड़ा बॉर्डर भी बना सकती हैं। तो आप इसको अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल करिए। देखिए दोनों तरफ से एक जैसा लग रहा है, आप बता ही नहीं सकती कि कौन सी सीधी साइड है कि कौन सी उल्टी साइड है। तो ये देखिए इसलिए मैंने ये सारे फंदे सीधे सीधे ही बुने थे, तो इसका यही फ़ायदा रहता है कि दोनों तरफ से एक जैसा बॉर्डर लगता है। तो अगर आप इसको अपनी शॉल में या किसी कैप में भी बनाना चाहते हैं तो उसमें भी ये बड़ी आसानी से डल जाएगा, तो क्योंकि इसमें सीधे उल्टे का कोई पता नहीं चलेगा फंदों का। तो ये देखें इस तरह से इसकी बड़ी प्यारी लुक आई है। चार बार ही अभी मैंने ये डिज़ाइन डाला है तो इसकी ये इतनी प्यारी लुक आई है। आप इसको ज़रूर अपने ट्राई करिएगा, इसे किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल करिए, जितना बड़ा चाहें इसको बना सकते हैं बॉर्डर को। तो ये देखें एजिंग के लिए हमने दो दो फंदे इसलिए छोड़े थे जबकि जब हम इसको सिलाई करेंगे तब वो जहाँ पे गैप नहीं आ जाता। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।